अपसे पहले तो आपको धन्यवाद दूँगी, आपने बहुत अच्छे से समाल रखा है सारी वेवस्ता को और आपके पास में हमारे हेल्दी से हेल्थ मिनिस्टर बैठे हैं, उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाओंगी अच्छी बाद है वो भी बहुत चिंतीत है, सारी वेवस्ता वो भी देख रहें अपने स्थर पर और तात्मे में हमारे प्रदेश अद्दिक जी को भी धन्यवाद दूँगी, वो भी अपने स्थर पर सब चीजे देख रहें मैं बहुत जादा टाइम नहीं लूँगी, क्योंकि वैसे ही हमारे देश की गुजरात के दो मोटा भाई बैटे हैं देश के उपर, उन्होंने व्यवस्ता सारी खराब कर रखी, लोग तंतर के रहें लेकिन मैं मुद्दे पर आजाती हूँ सर्थ जो हम लोग जो क्वांटाइन के आप बात कर रहे थे, इसके लिए कोई सुझाव, तो मेरे से पहले फुलेरा से आने वाले विधायक दे चुके हैं हमारे ग्राम पंचायत इस तर के उपर स्कूले हैं काफी जो गाउंव से भार की तरफ भी हैं तो जो भार से हमारे लोग आ रहे हैं, उनको बॉर्डर के उपर उनका जो स्क्रीनिंग होती है, उसके बाद उनको उनके गाउं के अंदर भेज दिया जाए, वहाँ पे स्कूलों में उनके क्वांटाइन हो जाए, हाला कि डबलू एचो की है की हेल्थ, वर्ड हेल्थ और् लेट बात अटेच होना चाहिए, लेकिन उनको हिंदुस्तान की और हमारे राजस्तान की परिस्तिती नहीं पता है, बहुत आबादी है, और इतनी जगे यहाँ पर है नहीं, तो घर के पास अगर वो लोग आएंगे तो उनको होम अलोन फील नहीं होगा, घर से उनके खाने पीने की विवस्ता, रहने की विवस्ता हो जाएगी, तो एक सरकार के उपर भार कम आएगा इस चीज का, दूसरा मैं कहना चाहते हूं सर, नरेगा के तहट, जैसे हमने घोशना पत्तर के अंदर किसानों के लिए वादा किया था, नंदी शाला का कि हर ग्राम पंचायत इस सकता, लेकिन नरेगा के तहट, एक सीमित एरिया के अंदर हम खाई खुदा के आवारा पशो को वहां इकटा करने का काम कर सकते हैं, ताकि गाओं में किसानों को उसका लाब मिल सके और उसके चारे पानी की विवस्ता गाओं वाले कर सकते हैं, ये नरेगा के तहट काम हो ज तोड़ी और उदारता रखते हुए उनको 20% से 30% जितना वो काम करते हैं उससे अगर हम थोड़ा उनको जादा देंगे तो उनके घर की समस्या, खाने पीने की समस्या, बच्चों की पढ़ाय की समस्या पे भी हम थोड़ा सा उनकी मदद कर सकेंगे इस बहाने क्योंकि तो जितना वो काम करते हैं उससे थोड़ा सा 20-30% बढ़ा के अगर हम उनको देंगे तो उनके घर की विवस्ता ठीक से चल पाएगी तीसरा जो सबसे बड़ा जो मुद्दा है वो है सराने वाले गर्मी के अंदर पानी का और बिजली की जो समस्या वो बढ़ेगी और हम जा आने वाले दिनों में बारिश का भी मौसम रहेगा ज्यादा बारिश होती है कम बारिश होती हम कह नहीं सकते तो कंटेंशी जो आपने डिस्टिक लेवल पर दे रखी वो उसके लिए भी काम करें लेकिन मैं चाहती हूँ की विधाय कोटे से आप जैसे हमेशा करते आएं 20% 25 परसेंट या 15 परसेंट आप अलाउड कर दें कि हम लोग पानी बिजली के विवस्ता के अंदर गरीब तबके के लोग है उनकी हम लोग विवस्ता कर सकें उसके अंदर मैं समझती हूं क्योंकि हमारा वैसे भी पूरे देश के हमारे राज्ये में आर्थिक मंदी का दौर चल रहा है फिर भी हम लोगों को आने वाले टाइम के लिए पानी बिजली के लिए भी लड़ाई एक लड़नी पड़ेगी बारिश का मौसम भी आ रहा है कहीं ज्यादा पा सेंट आप पानी और बिजली के लिए भी दे दे तो एक लोगों को हम लोग सुवीदा उपलक्त करा सकें अल्टिमेटली सरकार पर ही वह वह जाना है और तीसरा में कहना जाओंगे सर मेरे अलसी सर ब्लॉक के अंदर खारे पानी का ब्लॉक है फ्लोराइड का है और आपने बजट में भी घोशना कर दी थी उसके अंदर लेकिन वो टीएस उसके अभी तक जारी नहीं वे टीएस जारी हो जाती तो जो वहां पे जो डैम बनावा उससे लोगों को पानी पीने के पानी मुहिया हो जाता और बड़ा एक लोगों को राहत मिल जाती दूर दराज के अं जाती चाहांगी सर नहीं यह पांच माय यह पांच माः जाती हमेशा मैं जाओगी सही टाइम विधान सबा में भी यह आवाज उठी थी और मैं भी आपको डूबारे बताना चाहांगी कि जो हमारे यहां पे उध्योग लगे है हम लोग जमीन दे रहें उनको सारी फैसिलि परसेंट, तीस परसेंट, पचास परसेंट, राजस्थान के जो लोग है, उनको श्रामे स्किल्ड यानि स्किल्ड लोग उसके अंदर काम पे लग जाए, क्योंकि आने वाले टाइम में लाइवली हुट का एक बहुत बड़ा हमारे सामने मुद्दा हो जाएगा कि पलाइन कर कि लोग आ तो गए इतनी तादात में, लेकिन इनको हम रोजी रोटी कैसे दें, आपके नेतित्व के अंदर राजस्थान बहुत अच्छा चल रहा है सर, और हमारे जुंजुनो जिले में, हमारे कलेक्टर, SP, पूरा एड्मिस्टेशन, सब बहुत अच्छा काम कर रहे हमा वो पॉजिटीव थे, उनके साथ वो भी पॉजिटीव हो गए, पर सब मुष्टेथी से हम सब लोग मिलकर लडएंगे, सर, आपका आशिवाद, फिर भी अच्छा कंट्रोल किया आप लोगों ने बढ़े आपको, अच्छा कंट्रोल किया आ रहे है